नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका study for civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए।
फ्रेंड्स, स्वागत है आपका study for civil services में और आज मैं आपको कराऊँगा टेस्ट नंबर सिक्स, जो कि टेस्ट सीरीज हमारी चल रही है आपकी current affairs की। तो उसमें हम आज टेस्ट नंबर सिक्स करने वाले हैं। अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं किसी भी civil services के एग्जाम की या फिर ईपीएफओ की और आपको वर्ल्ड क्लास सिलेक्शन वाला मटेरियल चाहिए तो कॉल कीजिए आप इन नंबर्स पे हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन करने के लिए। और हाँ, एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपका जो हमारा फ्री टेलीग्राम ग्रुप है at the rate study for civil services, ये ग्रुप भी आप जरूर से जरूर प्लीज ज्वाइन कीजिए हमारा, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत सारा फ्री मटेरियल और इंपॉर्टेंट अपडेट्स आपको यहाँ पे मिलती रहती है। चलिए फ्रेंड्स, ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, लेक्चर अपना टेस्ट स्टार्ट करते हैं हम। देखिए फ्रेंड्स, ये जो आपके आ, टेस्ट हैं यहाँ पे, ये आप क्वेश्चन साथ ही साथ में जब मैं आप तो आपको तो आंसर बताता ही रहता हूँ, बट आप भी खुद अटेम्प्ट कीजिए कीजिए और मुझे आपका कमेंट में बताइए कि आपके हंड्रेड में से कितने ठीक हो रहे हैं। ये आपका जो प्रिपरेशन लेवल है, जो आपकी तैयारी है, वो आपको एसेस करने में आपकी हेल्प करेगा। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। सबसे पहला जो हमारे पास आपका क्वेश्चन है कि हाल ही में जारी ग्लोबल ई वेस्ट मॉनिटर, आपकी ग्लोबल इन्वेस्ट मॉनिटर 2020 जो आपकी रिपोर्ट आई थी, उसके अनुसार वर्ष टू वर्ष 2019 में वैश्विक स्तर पर ई वेस्ट उत्पादक में कौन सा देश प्रथम स्थान पर रहा था? According to the recently released global e waste, यानी ये क्या है आपका ई वेस्ट है फ्रेंड्स, आपका e waste monitor report 2020, which country ranks first in the e waste producer globally in 2019। देखिए रिपोर्ट आई आपकी 2020 में, बट इसमें पूछा गया कि 2020 की जो रिपोर्ट है उसमें डाटा आपका 2019 का है, और ऐसा कौन सा देश है जो आपका प्रथम स्थान पर रहा है ई वेस्ट, यानी कि जो आपका इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट होता है उसकी प्रोडक्शन में। फ्रेंड्स इसका आंसर है आपका चाइना। चाइना बहुत ज्यादा डेवलप कर, जल्दी डेवलप कर रहा है, तो इसका आंसर क्या होगा आपका ई वेस्ट में 2019 में? China according to global e waste monitor report 2020। और सेकंड नंबर पे आता है आपका अमेरिका, थर्ड नंबर पे आपका इंडिया, लेकिन टॉप पे कौन है? आंसर इसका क्या है? आंसर है इसका चाइना। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। ये जो क्वेश्चन नंबर है टू है आपका फ्रेंड्स, ये आपका जो आपकी which of the statements are correct regarding the meeting of sixth BRICS environment minister. ये देखिए यहाँ पे छठी आपकी ब्रिक्स पर्यावरण मंत्रियों की बैठक हुई थी, उसके संबंध में कौन से कथन यहाँ पे सही है कि 30 जुलाई 2020 को यह बैठक जो वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से संपन्न हुई, यानी कि एक साथ नहीं थे, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा यह बैठक हुई। रूस ने इस बैठक की अध्यक्षता की कि रशिया आप इसका जो मीटिंग का वो आपका चेयरपर्सन था इस बार। केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने इस बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किया। फ्रेंड्स तो ये तीनों की तीनों जो हमारी स्टेटमेंट्स है ये तीनों सही हैं और आपका आंसर हो जाएगा डी। ये आपकी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू हुई थी आपकी थर्टी जुलाई 2020 को। रशिया इसका आपका कौन था?
रशिया आपका इसका प्रेसिडेंट था इस मीटिंग का, और प्रकाश जावड़ेकर ने इस मीटिंग में इंडिया की तरफ से इंडिया को रिप्रेजेंट किया था। तो इसका आंसर क्या है आपका? इसका आंसर हो जाएगा आपका डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं कि उत्तर प्रदेश के प्रथम मुख्यमंत्री गोविंद वल्लभ पंत की 133वीं जयंती हाल ही में कब मनाई गई है फ्रेंड्स आपकी? इसका आंसर होगा फ्रेंड्स ये टेंथ सितंबर, क्योंकि जो गोविंद वल्लभ पंत थे उनका जन्म आपका 10 सितंबर अठारह सौ सत्तासी को हुआ था। और कहां हुआ था याद रखना आपका, ये थे तो आपके उत्तर प्रदेश के आपके, लेकिन अब उत्तर प्रदेश से वो अलग हो गया पार्ट आपका, हम उसको उत्तराखंड बोलते हैं। और इनका जन्म अठारह सौ सत्तासी 10 सितंबर आपका अल्मोड़ा डिस्ट्रिक्ट जो कि आपका उत्तराखंड का है वहां हुआ था फ्रेंड्स, तो याद रखना। देखिए ये हमारे पास कुछ स्टेटमेंट्स दी हुई हैं और इन स्टेटमेंट्स में हमको दो स्टेटमेंट आपका दी हैं और जिनमें से हमको बताना है कौन सी आपकी स्टेटमेंट करेक्ट है, सही है। तो जुलाई 2020 में हिमाचल प्रदेश सभी घरों को गैस कनेक्शन देने वाला देश का पहला राज्य बना है। पहली स्टेटमेंट बिल्कुल ठीक है फ्रेंड्स। ये सेकंड स्टेटमेंट है कि 22 जुलाई 2020 में तुर्कमेनिस्तान, ये कंट्री है आपकी तुर्कमेनिस्तान, डब्ल्यूटीओ में पर्यवेक्षक का दर्जा प्राप्त करने वाला 25वां देश बना है, यानी कि on July 22, 2020 Turkmenistan became the 25th country to receive observer status in the WTO। WTO आपका वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन है फ्रेंड्स। तो ये आपकी दोनों की दोनों स्टेटमेंट सही है, फर्स्ट एंड सेकंड दोनों सही है। इसका आंसर है हमारा सी। देखिए फ्रेंड्स फिर फिफ्थ क्वेश्चन पे चलते हैं हम। इसमें पूछा गया कि जो प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना है आपकी सेकंड, जिसका सेकंड फेज है प्रधानमंत्री ग्राम सड़क योजना का, आ, में प्रदर्शन के मामले में किस राज्य या फिर केंद्र शासित प्रदेश का शीर्ष स्थान मिला है, यानी कि कौन सी यूनियन टेरिटरी या कौन सी स्टेट है जो आपका टॉप पे रही है पीएमजीएसवाई सेकंड फेज में। तो इसका आंसर है फ्रेंड्स हमारा हिमाचल प्रदेश। क्या आंसर होगा इसका? हिमाचल प्रदेश। उसके बाद है आपका सिक्स्थ क्वेश्चन, हाल ही में राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में मानव संसाधन विकास मंत्रालय का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? ये आपका एचआरडी मिनिस्ट्री का नाम बदल दिया गया है और उसमें क्या किया गया है न्यू एजुकेशन पॉलिसी 2020 में। इसका आंसर होगा फ्रेंड्स आपका शिक्षा मंत्रालय, उसे मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के नाम से अब कर दिया गया है। और जो हमारे पास ये फिफ्थ क्वेश्चन था, इसमें आपकी टॉप पोजीशन जो थी वो हिमाचल प्रदेश की थी आपकी, और उसके बाद सेकंड नंबर पे जो रहा आपका वो जम्मू एंड कश्मीर रहा फ्रेंड्स। अब हम चलते हैं सेवंथ क्वेश्चन में। यहाँ पे भी पूछा है कौन कौन से स्टेटमेंट्स में कौन कौन से सही है, करेक्ट स्टेटमेंट्स पूछी है। विश्व जल सप्ताह जो आपका 2020 घर रहा है, डब्ल्यू डब्ल्यू वीक एट होम पर 24 अगस्त से 28 अगस्त 2020 तक मनाया गया है। स्टेटमेंट ये जो फ्रेंड्स आपकी है, ये यहाँ आपकी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। विश्व जल सप्ताह 2020 का मुख्य विषय क्या रहा है, उसकी थीम क्या थी? Water and climate change, accelerating action. दोनों की दोनों ऑप्शंस आपके बिल्कुल सही है फ्रेंड्स, तो आंसर हो जाएगा इसका सी, एक और दो। उसके बाद एट्थ क्वेश्चन है आपका, यहाँ पे हो जाएगा कि हाल ही में किस राज्य में बेरोजगार हो चुके लोगों को फिर से रोजगार प्रदान करने हेतु ऑनलाइन जॉब पोर्टल रोजगार बाजार का शुभारंभ किया गया है। कौन सा ये ऑनलाइन जॉब पोर्टल कौन सा है? रोजगार बाजार। ये आपने कौन से ही प्रद-, कौन से प्रदेश में आपका स्टार्ट हुआ है? ये आपका हुआ है दिल्ली में फ्रेंड्स। कहां पे हुआ है? दिल्ली में।
उसके बाद हाल ही में सड़क परिवहन और राजमार्गों के केंद्रीय मंत्री नितिन जयराम गडकरी ने राजमार्ग के किनारे वृक्षारोपण और वृक्षारोपण की निगरानी के लिए एक मोबाइल ऐप लॉन्च किया है। उस ऐप का नाम क्या है फ्रेंड्स बताइए। इसका आंसर है ए, आपका हरित पथ। क्या होगा उस ऐप का नाम? हरित पथ होगा। टेंथ क्वेश्चन पे चलते हैं। देखिए यहाँ पे अंतर्राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस, जिसको इंटरनेशनल लिटरेसी डे कहा जाता है, उसके बारे में हमें सही स्टेटमेंट, सही कथन चुनने हैं यहाँ पे। अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस पूरे विश्व में प्रतिवर्ष हर वर्ष 8 सितंबर को मनाया जाता है friends. International literacy day celebrated world wide on 8 September every year. And 2020 के लिए थीम जो थी उसकी साक्षरता, शिक्षण और शिक्षा, यानी कि कोविड 19 संकट के दौरान और उसके बाद, ये उसकी थीम थी। क्या थीम थी इंग्लिश में देख लेते हैं, literacy, teaching and learning in the COVID 19 crisis and beyond. ठीक है, ये आपका यूनाइटेड नेशंस के अकॉर्डिंग ऐसी थीम थी। भारत की जो औसत साक्षरता दर है फ्रेंड्स वो आपकी 77.7 परसेंट है। इंडिया की जो एवरेज लिटरेसी रेट है वो 77.7 परसेंट है। तो इसका जो आपका आंसर होगा, ये तीनों की तीनों जो स्टेटमेंट है आपकी बिल्कुल सही है। इसका आंसर हो जाएगा आपका डी, उपर्युक्त सभी। ये देखिए फ्रेंड्स, आपकी जो इंडिया में जो आपका राज्य है उसमें आपकी आंध्र प्रदेश की साक्षरता दर जो वो आपकी सबसे कम है। आंध्र प्रदेश की जो आपकी लिटरेसी रेट है वो 66.4 परसेंट है। उसका ऊपर, उसके ऊपर बिहार भी है। बिहार की आपकी जो लिटरेसी रेट है वो 70.9 परसेंट है। केरल की जो साक्षरता दर है आपकी देश में सबसे ज्यादा है 96.2 परसेंट, और जो दिल्ली की साक्षरता दर है पूरे देश में वो सेकेंड प्लेस पे है, दूसरे स्थान पे केरल के बाद अठासी पॉइंट सात प्रतिशत के साथ। और जो भारत की एवरेज है जो आपकी साक्षरता दर वो कितनी है, 77.7, याद रखना फ्रेंड्स। उसके बाद चलते हैं हम आपके इलेवेंथ क्वेश्चन की तरफ कि हाल ही में किसने स्टार्टअप का समर्थन करने के लिए स्वदेशी माइक्रोप्रोसेसर चैलेंज यानी कि आत्मनिर्भर भारत के लिए अभिनव समाधान की शुरुआत की है। फ्रेंड्स ये आपका किसने स्टार्ट किया है? ये आपका स्टार्ट किया है रविशंकर प्रसाद ने। ये क्या है? स्वदेशी माइक्रो प्रोसेसर चैलेंज है ये आपका। इनोवेटिव सॉल्यूशन किसके लिए? For Atmanirbhar Bharat Bharat to support startups. किसने स्टार्ट किया? रविशंकर प्रसाद ने। और मुझे कमेंट करके बताइए जो हमारे पास रविशंकर प्रसाद है ये हमारे पास कौन से आपके मिनिस्टर हैं। उसके बाद यहां से देखिए आपको सही करेक्ट सही कथन चुनना है आपको। जुलाई 2020 में मॉरिसाना कोएट एव मारियाना नाइनिक्स को यूएन ग्लोबल नेल्सन मंडेला पुरस्कार 2020 प्रदान किए जाने की घोषणा की गई। पहली स्टेटमेंट जो है फ्रेंड्स हमारी बिल्कुल सही है फ्रेंड्स, पहली स्टेटमेंट हमारी। दूसरी स्टेटमेंट देखते हैं, जुलाई 2020 में भारतीय मूल की नर्स कला नारायण सामी को सिंगापुर में प्रतिष्ठित राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। दोनों की दोनों स्टेटमेंट यहां पे बिल्कुल सही है और इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। देखिए फ्रेंड्स 2020 में UN global Nelson Mandela award आपको किसको मिला है, अनाउंस किसको हुआ है? मॉरिसाना कोएत एंड मरियाना नोनिक्स, याद रखना। और इंडियन ओरिजिन की जो नर्स है आपकी कला नारायण कला नारायण स्वामी, उनको क्या मिला है? उनको प्रेसिडेंशियल अवार्ड मिला है कहां पे? सिंगापुर में। तो इसके हिसाब से दोनों स्टेटमेंट हमारे पास सही हो गई है। चलिए फ्रेंड नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, जो कि हमारे पास कौन सा है? थर्टींथ क्वेश्चन। हाल ही में प्रतिष्ठित बुकर जो पुरस्कार 2020 के लिए 13 लेखकों को चुना गया है, भारतीय मूल की लेखिका अवनी दोषी को उनके किस उपन्यास के लिए चुना गया है? उनकी बुक का नाम बताइए, उनकी नॉवल का नाम बताना है यहाँ पे। थर्टींथ का आपका आंसर है फ्रेंड्स बर्नट शुगर। क्या है उसका आंसर? बर्नट शुगर। क्या है? बर्नट शुगर है। उसके बाद आपका यहाँ पे पूछा गया है कि इन स्टेटमेंट्स में से निम्नलिखित कथन कथन में से कौन सा सही है। पहला है पीयूष गोयल ने 9 अगस्त 2020 को दो दिवसीय राष्ट्रीय सार्वजनिक खरीद सम्मेलन यानी कि नेशनल पब्लिक प्रोक्योरमेंट कॉन्फ्रेंस 2020 या और डिजिटल प्रदर्शनियों और सम्मेलनों के चारवें संस्करण का उद्घाटन किया। बिल्कुल सही है फ्रेंड्स फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी। इसका मुख्य जो विषय था, इसकी थीम क्या थी? प्रौद्योगिकी सक्षम सरकार, खरीद दक्षता, पारदर्शिता और समावेश। और उसका मेन थीम इंग्लिश में क्या होगी? Technology enabled government procurement, efficiency, transparency and inclusion. दोनों की दोनों स्टेटमेंट्स है बिल्कुल सही है। इसका आंसर हो जाएगा आपका सी। उसके बाद 1 जून 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा चैंपियंस यानी कि चैंपियंस का जो आपकी फुल फॉर्म वो है creation and harmonious application of modern processes for increasing the output and national strength. ये जो आपका नामक टेक्नोलॉजी यानी कि तकनीकी पोर्टल है, ये लॉन्च किया है, ये किससे संबंधित है आपका? It is related to MSME, micro small and medium enterprises से ये आपका रिलेटेड है फ्रेंड्स। सोलह क्वेश्चन बाद सोलह क्वेश्चन देखते हैं कि जो इंडियन हेल्थ केयर वीक है आपका, जो कि 17 से 21 अगस्त 2020 के 2020 के बीच बीच आयोजित हुआ, उसका मुख्य विषय क्या था? यहाँ देखिए, पहला रीडिफाइनिंग हेल्थ केयर इकोसिस्टम, दूसरा रीडिफाइनिंग हेल्थ केयर इकोसिस्टम, तीसरा fit health care ecosystem and चौथा कोई नहीं। इसका जो सही आंसर है फ्रेंड्स वो है आपका ए, जो कि होगा आपका रीडिफाइनिंग हेल्थ केयर इकोसिस्टम। याद रखना redefining health care ecosystem, A is the right answer here. Seventeen question देखिए फ्रेंड्स, यहां पे पूछा गया है कि इन स्टेटमेंट्स में से कौन सा कथन सही नहीं है, नॉट करेक्ट. याद रखना नॉट करेक्ट. विश्व की पहली मछली क्रायो बैंक भारत में स्थापित किया जाएगा। विश्व का पहला मछली क्रायो बैंक भारत में स्थापित किया जाएगा, फिश क्रायो बैंक, बिल्कुल सही है फ्रेंड्स, भारत में स्थापित किया जाएगा। दिल्ली सरकार ने महाजॉब पोर्टल की शुरुआत की, नहीं, ये जो महाजॉब पोर्टल है आपका, इसकी शुरुआत आपकी महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने की, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। खाली आपकी जो दूसरी स्टेटमेंट है वो गलत है, पहली स्टेटमेंट आपकी सही है। चलिए चलते हैं हम एटीन्थ क्वेश्चन की तरफ। अठारहवें क्वेश्चन में देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे कि हाल ही में वर्ष 2020 के लिए इंटरनेशनल एकेडमी ऑफ एस्ट्रोनॉमिक्स, क्या एस्ट्रोनॉटिक्स पेरिस द्वारा प्रतिष्ठित Theodor von Furman von Karman पुरस्कार, कौन सा है ये आपका? Theodor von Karman award 2020 by the International Academy of Astronautics Paris. ये 2020 किसको मिला है फ्रेंड्स? इसका आंसर है आपके डॉक्टर के शिवान। डॉक्टर के शिवान ये हमारे इसरो के क्या हैं? चेयरमैन है, जो इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है उसके चेयरमैन है।
हाल ही में सामाजिक न्याय और आधारिकता मंत्रालय अधिकारिता, हाल ही में सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय द्वारा कितने जिलों में नशा मुक्त भारत अभियान की शुरुआत की गई है? ये देखिए ministry of social justice and empowerment है, उन्होंने drug free India campaign launch किया है। वो कितने डिस्ट्रिक्ट्स में लॉन्च किया? आंसर है इसका बी, दो सौ बहत्तर डिस्ट्रिक्ट्स में फ्रेंड्स। चलिए ट्वेंटी क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हाल ही में किसे इंदिरा गांधी शांति पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है? किसको इंदिरा गांधी पीस प्राइज 2019 मिला है फ्रेंड्स? इसका आंसर है आपका सर डेविड एटनबॉर्ग। क्या है इसका answer? Sir David Attenborough. चलिए इक्कीसवें क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम कि विश्व भर के स्वदेशी लोगों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2020 का विषय कोविड 19 and indigenous people resilience है। यह दिवस कब मनाया जाता है फ्रेंड्स? इसका जो आंसर है आपका वो है इसका नाइन्थ अगस्त, 9 अगस्त को यह दिवस मनाया जाता है। वर्ल्ड इंडिजीनियस पीपल 2020 is Covid 19 and indigenous people resilience, ये वाला जो दिन है आपका वो आपका नाइन्थ ऑफ अगस्त को मनाया जाता है फ्रेंड्स। अब आपका जो ट्वेंटी सेकंड क्वेश्चन है, इन्होंने पूछा है हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा परिवार पहचान पत्र नामक एक विशिष्ट पहचान पत्र लॉन्च किया गया है? आपका आंसर बताइए। इसका आंसर है हरियाणा। परिवार पहचान पत्र किसने लॉन्च किया है? हरियाणा ने लॉन्च किया है। उसके बाद जो आपका ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन है, वहां पूछा गया है कि हाल ही में केरल के मुख्यमंत्री पिनाराई विजयन ने केरल में त्रिवेंद्रपुरम जिले के विजिनजाम गांव में पहली समुद्री एम्बुलेंस की शुरुआत की है। उस एम्बुलेंस का नाम क्या है फ्रेंड्स? उस एम्बुलेंस का आपका नाम है क्या है? प्रतीक्षा। एम्बुलेंस का क्या नाम रखा है उन्होंने? केरला में स्टार्ट की है। कहां पे? विझिनजम विलेज में स्टार्ट की है, त्रिवेंद्रपुरम डिस्ट्रिक्ट में। केरला के सीएम ने, उसका नाम है एम्बुलेंस का प्रतीक्षा। और ऐसी और भी कई उन्होंने एम्बुलेंस स्टार्ट की है, जैसे कि एर्नाकुलम में उसका नाम रखा गया है प्रत्यशा, कोझिकोडे में उसको करुण्या कहा गया है। और ये आपकी तीन प्रतीक्षा कहाँ कहा गया है? प्रतीक्षा आपका कौन से विलेज में? विझिनजम विलेज में प्रतीक्षा कहा गया है, एर्नाकुलम में प्रत्यशा, प्रत्यशा, कोझिकोडे में उसको करुण्या कहा गया है, उस एम्बुलेंस का नाम रखा गया है फ्रेंड्स ये। अब हम चलते हैं ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। इसमें कहा गया है कि जो फॉर्चून ग्लोबल दो, जो फॉर्चून ग्लोबल 500 की लिस्ट है हमारे पास 2020 की, उसमें भारत की सात कंपनियां शामिल है। इसमें से प्रथम स्थान पर कौन सी कंपनी है? प्रथम स्थान पर इसमें से रिलायंस इंडस्ट्रीज है। फर्स्ट प्लेस में कौन सी है? रिलायंस इंडस्ट्रीज, याद रखना। और इस फॉर्चून ग्लोबल 500 की लिस्ट में सबसे टॉप पे कौन सी कंपनी है फ्रेंड्स? ये है आपकी वॉलमार्ट कंपनी। ये अमेरिका की रिटेल कंपनी है। इसका नाम क्या है? वॉलमार्ट कंपनी। ये टॉप पे है इस लिस्ट में। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, इसमें कहा गया कि प्रसिद्ध कोच वासुदेव जगन्नाथ पराजपे परांजपे अथवा वासु परांजपे पर लिखी गई पुस्तक क्रिकेट द्रोना, द्रोण देखिए द्रोणाचार्य थे ना हमारे पास पांडवों के गुरु, ऐसे ही इनके नाम पे एक बुक लिखी गई है आपकी, जगन्नाथ परांजपे के नाम पे बुक लिखी गई है आपकी क्रिकेट द्रोना का 2 सितंबर 2020 को विमोचन किया गया है। उसको इस पुस्तक के लेखक कौन है, उसका ऑथर पूछा गया है, उसके लेखक कौन है फ्रेंड्स आपके? आनंद वसु। कौन है? आनंद वसु, याद रखना। किसके लेखक है आनंद वसु? आपके कौन सी बुक है वो? क्रिकेट द्रोना।
छब्बीस में जो क्वेश्चन है फ्रेंड्स आपका, यहाँ पे हाल ही में भारतीय रेलवे ने नागपुर से कोरबा के बीच देश की सबसे लंबी दो ये देश की सबसे लंबी मालगाड़ी चलाकर रिकॉर्ड बनाया है। रेलगाड़ी का नाम पूछा है फ्रेंड्स इन्होंने, जो लॉन्गेस्ट हमारे पास फ्राइट ट्रेन है, कितने की है ये आपकी जो लॉन्गेस्ट फ्राइट ट्रेन है, ये रेलगाड़ी हमारे पास 2.8 किलोमीटर लंबी है फ्रेंड्स, याद रखना। और ये नागपुर से कोरबा के बीच में चली है। इस जो ट्रेन का नाम है आपका वो क्या है, शेषनाग नाम है। क्या है? शेषनाग, याद रखना। चलते हैं ट्वेंटी सेवंथ क्वेश्चन की ओर कि जो छत्तीसगढ़ में हाल ही में कौन सा शहर शहरी लोगों को वन भूमि अधिकार प्रमाण पत्र प्रदान करने वाला भारत का पहला नगर निगम बन गया है? इसका आंसर है फ्रेंड्स आपका जगदलपुर। याद रखना, ये पहली म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन इंडिया की कौन सी बनी है? To provide forest land right certificate to urban people. यहाँ पे अर्बन पीपल को फॉरेस्ट लैंड राइट सर्टिफिकेट दिया जाएगा। कौन सा म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है? जगदलपुर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन। उसके बाद आपका एक ट्वेंटी क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ये कहता है कि हाल ही में जारी वैश्विक नवाचार सूचांक सूचकांक 2020 में भारत का अड़तालीसवां स्थान है। इस सूचकांक में प्रथम स्थान पर कौन सा देश है? इंडिया का स्थान क्या है? फोर्टी एट्थ है आपका recently release global innovation index में 2020 में इंडिया की रैंक फोर्टी एट्थ है। इसमें पूछते हैं कि पहली कंट्री आपकी इसमें कौन सी है? फ्रेंड्स पहली कंट्री का है जो आप में इसमें फर्स्ट रैंक स्विट्जरलैंड की है। किसकी है? फर्स्ट रैंक आपकी स्विट्जरलैंड की है। दूसरा आपका इसमें स्वीडन है, तीसरा अमेरिका है, चौथा इसमें आपका ब्रिटेन है फ्रेंड्स, और नीदरलैंड इसमें पांचवा है। दक्षिण कोरिया जो है आपका रैंकिंग में पहली बार शीर्ष दस देशों में शामिल हुआ है। याद रखना जो आपका साउथ कोरिया है वो फर्स्ट टाइम आपका टॉप टेन कंट्रीज में इस इंडेक्स में आपका शामिल हुआ है। कौन सा इंडेक्स है? ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स। क्या है? ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स 2020 में दक्षिण कोरिया आपका पहली बार फर्स्ट टॉप टेन में आया है। फर्स्ट आपका कौन है? स्विट्जरलैंड है, second Sweden, third USA, fourth UK and fifth आपका नीदरलैंड है। अब यहां देखिए, हाल ही में किस राज्य ने वनवासियों का समर्थन करने के लिए इंदिरा वन मिताना योजना, कौन सी इंदिरा वन मिताना योजना किसने लॉन्च की है, किसके लिए? Support to to support the forest dwellers, जो आपके वनवासी यानी कि जो आपके फॉरेस्ट में लोग रहते हैं उनको सपोर्ट करने के लिए किसने इंदिरा वन मिताना मितान योजना आपकी स्टार्ट की है, इंदिरा वन मितन योजना। ये इसका आंसर है फ्रेंड्स आपका छत्तीसगढ़। क्या है इसका आंसर? छत्तीसगढ़ ऐसा राज्य है जिसने फॉरेस्ट ड्वेलर्स के लिए इंदिरा वन मितन योजना आपका लॉन्च की है। उसके बाद निम्नलिखित किस देश में भारत द्वारा निर्मित संस्कृत विद्यालय, उसका नाम क्या है? श्री सप्तमी गुरुकुल संस्कृत विद्यालय का हाल ही में उद्घाटन किया गया है। फ्रेंड्स इसका आपका जो आंसर है वो है आपका नेपाल में इस विद्यालय का उद्घाटन किया गया है और ये भारत द्वारा निर्मित है और इसका नाम भी देख लीजिएगा, श्री सप्तमी गुरुकुल संस्कृत विद्यालय। थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं कि हाल ही में किस राज्य के हरमल मिर्च यानी कि हरमल पेपर्स, माइक मोयरा केला यानी कि मोयरा बनानाज एंड खाजे यानी कि खाजाज, कौन से स्टेट के ये आपके भौगोलिक संकेत रजिस्ट्री से भौगोलिक संकेत यानी कि जीआई प्रदान किया गया है। इनको ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग मिला है friends from the geographical indication registry. कौन से स्टेट को मिला है? ये मिला है आपको गोवा को। किसको मिला है? गोवा स्टेट को मिला है, याद रखना ये चीजें।
उसके बाद आपका अगस्त 2020 में आरबीआई द्वारा वित्तीय शिक्षा, आरबीआई ने जो आपका जारी किया है वो क्या है? वित्तीय शिक्षा के लिए राष्ट्रीय रणनीति 2020 से 25 हेतु पाँच सी को शामिल किया गया है। किसको? पाँच सी को शामिल किया गया है। इन पाँच सी का मतलब क्या है? ये पाँच सी क्या है फ्रेंड्स? फाइव सीज हैं आपके। किसमें? National strategy for financial education 2020 से 25 तक जो है आपके पाँच सीज इंक्लूड किए गए अगस्त 2020 में आरबीआई द्वारा। उनका मतलब क्या है फ्रेंड्स आपका? इसका आंसर है आपका A, content, capacity, community, communication and collaboration. याद रखना, पूछा जा सकता है। फ्रेंड्स देखिए, जो भी सारे हम क्वेश्चंस आपको यहाँ करा रहे हैं वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस है आपके लिए। प्लीज इन क्वेश्चंस को आप सीरियसली लीजिएगा, टेस्ट को अच्छे से सॉल्व कीजिएगा, कमेंट करके मुझे बताइएगा कि आपके टेस्ट में कितने मार्क्स बन रहे हैं, उससे आपका सेल्फ असेसमेंट करने का मौका मिलेगा, अपना पता लगेगा आपको कितना आता है। current affairs पढ़िए, टेस्ट हमारे साथ देते रहिए, टेस्ट में बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके डायरेक्ट उठ के आएँगे यहाँ से, हमारे साथ करते रहिए आप यूपीपीसीएस की तैयारी और भी सारे एग्जाम्स की तैयारी सब में आने वाले हैं ये। उसके बाद थर्टी थर्ड क्वेश्चन पे चलते हैं। सॉरी, केजीसी कार्ड से संबंधित सही कथन चुने। इस कार्ड की शुरुआत एचडीएफसी बैंक ने भारतीय सशस्त्र बलों के लिए किया था। उसके बाद इस कार्ड पर 10 लाख रुपए का लाइफ कवर दिया जाता है। फ्रेंड्स इसका आंसर है आपका दोनों की दोनों ठीक है, वन एंड टू। ये जो आपका शौर्य केजीसी कार्ड है इसको एचडीएफसी बैंक ने इंट्रोड्यूस किया था इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए, एंड लाइफ इंश्योरेंस कवर दिया जाता है इसमें 10 लाख तक का इस कार्ड पे। तो आंसर क्या है? C, both one and two. Friends बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, करते रहिएगा, और यूपीपीसीएस के लिए तो खासकर सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट और दूसरे एग्जाम्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद हम चलते हैं आगे थर्टी फोर्थ क्वेश्चन पे। जो 28 जुलाई को नोबेल पुरस्कार विजेता वैज्ञानिक डॉक्टर बारूक ब्लमबर्ग को के जन्म के जन्म दिवस पर मनाए गए विश्व हेपेटाइटिस दिवस 2020 का विषय क्या था? जो आपकी थीम है फ्रेंड्स वर्ल्ड हेपेटाइटिस डे 2020, जो कि आपका मनाया जाता है किसके बर्थडे पे? जो आपके नोबेल प्राइज विनिंग साइंटिस्ट है डॉक्टर बारूच ब्लूमबर्ग ऑन 28 जुलाई, उसकी आपकी थीम है फ्रेंड्स। इसका आंसर है आपका बी, जो कि हेपेटाइटिस, हेपेटाइटिस फ्री फ्यूचर। क्या है? हेपेटाइटिस फ्री फ्यूचर इसकी थीम है, याद रखना। उसके बाद आपका थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन कौन से कथन सही है। यहाँ पे आपको कथन बताने हैं, जो आपकी स्टेटमेंट्स दी गई हैं उसमें से आपको करेक्ट स्टेटमेंट बतानी है फ्रेंड्स। पहला है कि यूरोपीय संघ यानी कि यूरोपियन यूनियन ने आवास निर्माण क्षेत्र की महिलाओं के कौशल को बढ़ाने के लिए परियोजना निर्माश्री की शुरुआत की है। कौन सी? निर्माश्री की शुरुआत की to enhance the skills of women in the housing construction sector. किसने? यूरोपियन यूनियन ने। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है फ्रेंड्स। पहली ये, यह परियोजना महाराष्ट्र के बीड और उसकातेबाद, उसकातेबाद जिलों और उड़ीसा के ढेकनाल और जजपुर जिलों में लागू की जाएगी। बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। ये जो प्रोजेक्ट है इंप्लीमेंट किया जाएगा Beed and Osmanabad districts of Maharashtra and Dhenkanal and Jajpur districts of Orissa. दोनों की दोनों सही है, आंसर होगा इसका आपका सी।
फ्रेंड्स, अभी हाल में एक वर्ल्ड उर्दू कॉन्फ्रेंस हुई थी। क्या हुई थी? वर्ल्ड उर्दू कॉन्फ्रेंस या राष्ट्रीय उर्दू भाषा विकास परिषद ने आपका विश्व उर्दू सम्मेलन कराया था, जो कि कहां पे आयोजित हुआ है आपका? यह है आपके राष्ट्रीय उर्दू भाषा जो विकास परिषद है, national council for promotion of Urdu language इसको कहा जाता है। और ये आपका हुआ है फ्रेंड्स आपका नई दिल्ली में। कहा? नई दिल्ली, न्यू दिल्ली, याद रखना। उसके बाद आपका क्वेश्चन है कि इनमें से कौन कौन से कथन आपके सही है, स्टेटमेंट कौन सी करेक्ट है। पीयूष गोयल ने 9 अगस्त 2020 को दो दिवसीय राष्ट्रीय सार्वजनिक खरीद सम्मेलन यानी कि एनपीसीसी 2020 डिजिटल प्रदर्शनियों और सम्मेलन के चौथे संस्करण का उद्घाटन किया। बिल्कुल सही है क्वेश्चन, ऊपर देख सकते हैं। इसका जो मुख्य विशेषता विषय था, थीम थी प्रौद्योगिकी सक्षम सरकार, खरीद दक्षता, पारदर्शिता, पारदर्शिता और समावेशता। फ्रेंड्स दोनों की दोनों सही है क्वेश्चन हम ऊपर कर चुके हैं, क्वेश्चन यहाँ पे रिपीट हो गया। चलिए आगे क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, 38 की तरफ, कि 14 से 18 अक्टूबर 2020 के मध्य IHGF Delhi fair autumn के 50वें संस्करण की मेजबानी किस शहर में की जाएगी। फ्रेंड्स इसका आंसर है आपका ग्रेटर नोएडा। क्या है इसका आंसर? जो IHGF Delhi fair autumn है ये आपका कौन होस्ट करेगा 14 से 18 अक्टूबर के बीच में? ये आपका करेगा ग्रेटर नोएडा। फ्रेंड्स या 39 का आपका क्या फ्रेंड्स आपका क्वेश्चन है कि हाल ही में भारतीय निर्यात आयात, इनको बोलते हैं export import bank, import export bank द्वारा बिजली आपूर्ति गुणवत्ता में सुधार हेतु 250 मिलियन डॉलर ऋण का समझौता किस देश के साथ हुआ है? एक्सपोर्ट इंपोर्ट बैंक जो इंडिया की है उसने एग्रीमेंट किया कौन सी कंट्री के साथ, कितने का? 250 मिलियन लोन का। क्या इंप्रूव करने के लिए? पावर सप्लाई क्वालिटी इंप्रूव करने के लिए। इसका आंसर है बी मोजाम्बिक। क्या है इसका आंसर? बी मोजाम्बिक। फ्रेंड जो इंडिया है आपका वो क्या है? नंबर वन है किसमें? In terms of total number of organic farmers. सबसे ज्यादा ऑर्गेनिक फार्मर्स आपके इंडिया में पाए जाते हैं पूरे वर्ल्ड में। Where does India stand in terms of total area under organic farming? और इंडिया की कौन सी रैंक है पूरे वर्ल्ड में एरिया के हिसाब से कि कितना एरिया इंडिया में ऑर्गेनिक फार्मिंग के अंडर है, वो है आपका आंसर नाइन्थ। भारत जैविक किसानों की कुल संख्या के मामले में नंबर वन है। जैविक खेती के तहत कुल रकबे की दृष्टि से भारत किस स्थान पर है? आंसर है नौवें। और जो आपकी इंडिया की फुली ऑर्गेनिक स्टेट है, पूरे वर्ल्ड की फर्स्ट फुली ऑर्गेनिक स्टेट है, वो है आपकी सिक्किम। फ्रेंड्स फिर देखिए जो राष्ट्रीय हमारे पास खेल दिवस उनतीस अगस्त को मनाया जाता है, उसके अवसर पर पांच पांच खिलाड़ियों को वर्ष आ, उसके अवसर पर पांच खिलाड़ियों को वर्ष 2020 के राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। निम्नलिखित में से कौन उनमें शामिल नहीं है? देखिए रोहित शर्मा को मिला है, हाँ जी ये शामिल है आपकी। रानी रामपाल को हॉकी के लिए मिला है, शामिल है। मनिका बत्रा को टेबल टेनिस के मिला है, बिल्कुल शामिल है। मरियन थंगवेलु को एथलीट है आपके। उसके बाद विनेश फोगाट को आपको पहलवानी के लिए मिला है। इसमें आपकी शामिल कौन सी नहीं है? बबीता फोगाट इसका सही आंसर है। फ्रेंड्स याद रखिएगा ये सारे की सारे आपके आपके यहाँ खिलाड़ी जिनको राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार मिला है उनका भी नाम याद रखिएगा, लेकिन बबीता फोगाट इसका राइट आंसर है, उसमें इनको नहीं मिला है। उसके बाद जो आपकी फॉर्ब्स पत्रिका आती है, फॉर्ब्स मैगजीन जिसे हम कहते हैं, उसने हाईएस्ट पेड एक्टर्स की सूची निकाली 2020 में, ठीक है। तो 2020 की सूची में सबसे महंगे जो एक्टर है आपके पूरे वर्ल्ड में वो कौन से हैं? टॉप स्थान किसको मिला है, शीर्ष स्थान किसका है? ये है फ्रेंड्स आपका ड्वेन जॉनसन का। किसका? ड्वेन जॉनसन का, जो कि आपके डब्ल्यू डब्ल्यू ई में जिनको आप द रॉक के नाम से जो आपके फेमस है। और इसमें आपका अक्षय कुमार को इस लिस्ट में आपका सिक्स्थ पोजीशन मिली है। इंडिया से अक्षय कुमार फर्स्ट है और उनको सिक्स्थ पोजीशन मिली है इस लिस्ट में।
अब फोर्टी थर्ड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि हाल ही में गृह मंत्रालय यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने उत्तर प्रदेश यूपी के किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर बनारस रेलवे स्टेशन कर दिया है, उसको मंजूरी दे दी है फ्रेंड्स। ये है आपका मांडू वड़ी, मंडू वड़ी ये आपका रेलवे स्टेशन है जिसको बनारस रेलवे स्टेशन का अब नाम दिया जाएगा। उसके बाद चलते हैं हम आपके फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन पे। उनतीस जुलाई 2020 को बहुप्रतीक्षित सामरिक रूप से महत्वपूर्ण पांच फ्रांसीसी राफेल विमान विमानों यानी कि राफेल एयरक्राफ्ट को किस वायुसेना अड्डे पे आगमन हुआ है, कौन से आपके एयरबेस पे उन्हें उतारा गया? जो आपके राफेल एयरक्राफ्ट आए थे पांच उनतीस जुलाई को पांच आपके राफेल एयरक्राफ्ट आए थे, उन्हें कहां उतारा गया है फ्रेंड्स आपका? उन्हें उतारा गया आपका अंबाला एयरबेस पे, जो कि आपका हरियाणा में पड़ता है। फ्रेंड्स ये आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है कि नीति आयोग की निर्यात तत्परता यानी कि नीति आयोग का एक्सपोर्ट्स प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स 2020 से संबंधित यहाँ पे सही कथन चुनने है, करेक्ट स्टेटमेंट चुनिए। पहला देखिए, निर्यात तत्परता सूचकांक ईपीआई 2020 में गुजरात को पहला स्थान प्राप्त है, बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। इस सूचकांक में दूसरा और तीसरा स्थान जो आपका मिला है महाराष्ट्र और तमिलनाडु को मिला है, बिल्कुल सही है, दोनों की दोनों स्टेटमेंट आपकी यहाँ पे सही है। वन और टू सी आपका ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। उसके बाद जो ये आपका यहाँ पे नीति आयोग का एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स आया है आपका 2020 में, उसमें जो आपकी टॉप टेन में और स्टेट्स हैं, आपका चौथा रैंक राजस्थान को, पांचवा उड़ीसा, छठा तेलंगाना, सातवां हरियाणा है आपका, और आपका आठवां आपका सातवां छत्तीसगढ़, कर्नाटका एंड केरला भी आपके शामिल है। राजस्थान ने आपका बेस्ट परफॉर्म किया है among the states completely surrounded by land borders followed by Telangana and Haryana. ये देखिए यहाँ पे आप एक्सपोर्ट करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, अगर हम आपकी एक्सपोर्ट की बात करते हैं, एक्सपोर्ट जो होता है वो उसको निर्यात कहा जाता है हिंदी में, और इंपोर्ट को आपका आयात कहा जाता है, जो हम बाहर भेजते हैं। देखिए जिनकी आपकी बाउंड्री, जो स्टेट्स की बाउंड्री आपकी जहाँ पे पोर्ट्स आपको देखने को मिलेंगे, जो आपकी समुद्री रेखा से, समुद्री रेखा है जिन स्टेट्स की आपकी, तो वहां पे तो एक्सपोर्ट देखने के लिए अच्छा मिलेगा। तो इसलिए गुजरात ने यहाँ पे आपका टॉप किया है। लेकिन अब जो स्टेट्स हैं आपकी, जो बिल्कुल लैंडलॉक्ड स्टेट है, जिनके पास कोई पोर्ट नहीं है, जो दूसरे स्टेट के पोर्ट्स के थ्रू अपना सामान भेजती हैं, एक्सपोर्ट करती हैं, उनमें से आपका राजस्थान लैंडलॉक स्टेट्स में टॉप करा है और तेलंगाना सेकंड नंबर पे, हरियाणा थर्ड नंबर पे। अब आपकी जो पहाड़ी स्टेट्स है, हिमालयन स्टेट है, उसमें से आपके उत्तराखंड को पहला स्थान मिला है, त्रिपुरा और हिमाचल प्रदेश को दूसरा और तीसरा स्थान मिला है। याद रखिएगा फ्रेंड्स। देखिए आपका जो 43 क्वेश्चन है, यहाँ पे नंबरिंग में थोड़ी सी गड़बड़ हो गई है, ये आपका 43 नहीं है, आपका 46 क्वेश्चन है फ्रेंड्स। हाल ही में पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय राष्ट्रीय पुरस्कार घोषित किए गए हैं। वर्ष 2020 का लाइफ टाइम उत्कृष्टता पुरस्कार किसे प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? इसका आंसर है फ्रेंड्स आपका ए, प्रोफेसर अशोक साहनी। क्या है इसका आंसर? प्रोफेसर अशोक साहनी। इनको मिला है life time excellence award for the year 2020, और ये आपके किसने, मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेज ने नेशनल अवार्ड्स अनाउंस किए हैं। अब आते हैं हम फोर्टी सेवंथ क्वेश्चन पे। यहाँ पे दिया गया कि जून 2020 में chief minister of which state has launched at one click an online cash assistance initiative. क्या नाम है? एट वन क्लिक नाम है, और ये क्या है आपका ऑनलाइन कैश असिस्टेंट इनिशिएटिव है फॉर आपके बारह हजार दो सौ सैंतालीस जो MSME and large industrial units है उनके लिए।
जून 2020 में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने अराउंड 12000 एमएसएमई और बड़ी औद्योगिक इकाइयों के लिए एक ऑनलाइन नगद सहायता पहल यानी कि एट वन क्लिक शुरू की है? इसका आंसर है फ्रेंड्स आपका गुजरात। कौन है इसका आंसर? इसका आंसर है आपका गुजरात। और इसमें कितने की आपकी सहायता कर रहे हैं या आपकी कर रहे हैं? तेरह करोड़ रुपए की एट वन क्लिक में सहायता आपकी इन जो आपकी इकाइयां हैं इनकी आपकी सहायता हो रही है। फिर चलते हैं हम आपके फोर्टी क्वेश्चन पे, जो आपकी द्विपक्षीय समुद्री अभ्यास जिन्हें हम बोलते हैं bilateral maritime exercises Indra navy, क्या नाम है उसका? इंदिरा नेवी का ग्यारहवां संस्करण 4 से 5 सितंबर 2020 को हुआ था, मध्य बंगाल खाड़ी में आपका संपन्न हुआ। इन अभ्यास किन देशों के बीच, किन देशों की नौसेनाओं के बीच में हुआ था? ये जो आपका अभ्यास हुआ है फ्रेंड्स, ये आपके आपका रशिया एंड इंडिया के बीच में हुआ है। किसके? इंडिया एंड रशिया के बीच में। उसके बाद हमारे पास जो आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार अभियान से संबंधित आपको सही कथन चुनने हैं, यानी कि correct statements related to self reliant Uttar Pradesh employment campaign. इसका पहला है आपका, इस अभियान की शुरुआत 26 जून 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने की, नरेंद्र मोदी ने की थी। दूसरा है आपका, इस अभियान के तहत 5000 टूल किट वितरित किए जाएंगे और यह आपका 100 दिवसीय अभियान है, यानी कि 100 दिन के लिए चलेगा। फ्रेंड्स इसके जो करेक्ट आंसर है वो है आपके सी, यानी कि वन एंड टू। फर्स्ट सही है आपका, सेकंड सही है, बट जो अभियान है आपका वो 100 दिन के लिए नहीं 125 दिन के लिए चलेगा, तो थर्ड जो है आपका वो हो जाता है रॉन्ग, इसलिए इसका आंसर होता है आपका क्या, केवल एक और दो। चलिए पचासवें क्वेश्चन पे करते हैं। हाल ही में कौन सा प्रदेश, हाल ही में कौन सा देश अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन यानी कि international solar agreement framework agreement समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला सत्तासीवां देश बन गया है? एटी सेवंथ कौन सा ऐसा देश बन गया जिसने international solar alliance framework agreement पे साइन किए हैं? इसका आंसर है आपका निकारागुआ। कौन सा है फ्रेंड्स? निकारागुआ है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारे पास ये क्वेश्चन है हमारे पास जो है ये 48, थोड़ी नंबरिंग गलत हो रही है, ये है हमारे पास फिफ्टी फर्स्ट क्वेश्चन है। कौन सा है? फिफ्टी फर्स्ट क्वेश्चन है आपका। यहाँ देखिए, यहाँ देखते हैं कि हाल ही में वार्षिक टीबी रिपोर्ट आई है आपकी 2020 की, उससे संबंधित सही कथन चुनना है। भारत में 2019 में टीबी के नए मामले आपके 24.04 लाख थे आपके। बड़े राज्य की श्रेणी में गुजरात को सबसे बेहतरीन प्रदर्शन करने वाला राज्य चुना गया, बिल्कुल सही है फ्रेंड्स, ये भी आपका फर्स्ट भी बिल्कुल सही है। उसके बाद छोटे राज्यों में आपका नागालैंड और त्रिपुरा दोनों को सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य के रूप में सम्मानित किया गया है। तीनों की तीनों स्टेटमेंट्स आपकी बिल्कुल सही है। इसका आंसर हो जाएगा D, all of the above. और यूनियन टेरिटरीज के मामले में जो आपके केंद्र शासित प्रदेश होते हैं उनके मामले में दादर नागर दादरा नागर हवेली और दमन एवं दीव को, दमन एवं दीव को आपका क्या दिया गया है? बेस्ट परफॉर्मर, सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले आपके केंद्र शासित प्रदेश के रूप में सम्मानित किया गया फ्रेंड्स। उसके बाद चलिए चलते हैं आपके फिफ्टी सेकेंड क्वेश्चन पे। According to the data presented in the Rajya Sabha by the Ministry of Finance recently, ऐसी कौन सी फर्स्ट स्टेट है in the list of loans to women under Pradhan Mantri Mudra Yojana? इस प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के अंडर कौन सी स्टेट सबसे ज्यादा लोन जो वुमेन्स को दे रही है, वो टॉप पे कौन सी है? वो है आपका तमिलनाडु। कौन सी है? तमिलनाडु। चलिए आप चलते हैं फिफ्टी थर्ड क्वेश्चन पे। फिफ्टी थर्ड जो क्वेश्चन है आपका वो है आपका नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस 2020 छब, यानी कि ये आपका 26 जून को मनाया गया था। इस दिवस का मुख्य विषय क्या था फ्रेंड्स? इसका आंसर है आपका better knowledge for better care. क्या है इसका आंसर? इसकी थीम क्या थी? Better knowledge for better care. ये देखिए international day against drug abuse and illegal trafficking 2020, इसकी जो थीम थी आपकी better knowledge and better knowledge for better care थी और ये 26 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। अब हम चलते हैं फिफ्टी फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। ये हमारे पास यहाँ पे अब यहाँ के थोड़ी सी अब जो काउंटिंग है वो गड़बड़ा गई है, बट ये आपका क्वेश्चन नंबर है फिफ्टी फोर्थ। चौदह अगस्त 2020 को वीरता पुरस्कारों की घोषणा की गई। इन पुरस्कारों की सूची में पहला स्थान किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश की पुलिस को मिला है? फ्रेंड्स इसका सही जो आंसर है आपका वो बी है, जम्मू कश्मीर में सबसे ज्यादा आपको वीरता पुरस्कार मिले गए हैं। जम्मू कश्मीर को टोटल आपके इक्यासी मेडल मिले, 81 मेडल मिले, जिसमें आपके दूसरे स्थान पर रहा है सीआरपीएफ जिसको 55 मेडल्स मिले हैं, और तीसरे स्थान पर आपको उत्तर प्रदेश रहा है, उत्तर प्रदेश पुलिस रही है जिसको आपके 23 मेडल मिले हैं। फर्स्ट पे याद रखना Jammu Kashmir police with 81 medals. चलते हैं हम अपने पचपनवें क्वेश्चन की तरफ। पचपनवें क्वेश्चन में अगस्त 2020 में किस राज्य सरकार ने समाज के आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के लिए शुद्ध और पौष्टिक भोजन उपलब्ध कराने के लिए इंदिरा रसोई योजना लॉन्च की? कौन सी योजना? इंदिरा रसोई योजना, to provide pure and nutritious food to the economically weaker section of the society. इसका आंसर है फ्रेंड्स आपका कौन सी है? राजस्थान। किसने? राजस्थान ने लॉन्च की है योजना। चलिए फिफ्टी सिक्स क्वेश्चन में चलते हैं। जो हमारे पास विश्व आपका रोगी सुरक्षा दिवस 2020 है, उसकी जो थीम थी वो है हमारे पास स्वास्थ्य कर्मी सुरक्षा, रोगी सुरक्षा के लिए प्राथमिकता। हाल ही में यह दिवस कब मनाया गया है फ्रेंड्स? 56 का आंसर है आपका डी, जो कि आपका 17 सितंबर को ये आपका क्या मनाया गया है? वर्ल्ड पेशेंट सेफ्टी डे 2020 17 सितंबर को सेलिब्रेट किया है, जिसकी थीम क्या थी? Health worker safety a priority for patient safety. चलिए फ्रेंड्स हम चलते हैं अब अपने फिफ्टी सेवेंथ क्वेश्चन की तरफ। इसमें क्या है, कौन सी स्टेटमेंट्स आर नॉट करेक्ट, कौन सी स्टेटमेंट सही नहीं है। राष्ट्रमंडल खेलों की स्वर्ण पदक विजेता वेट लिफ्टर पूनम यादव को 2018 के लिए प्रतिष्ठित अर्जुन पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। तो फ्रेंड्स ये जो आपकी फर्स्ट स्टेटमेंट है बिल्कुल सही नहीं है, ये आपकी पूनम यादव यहाँ पे गलत है। पूनम यादव की जगह कौन सी वेट लिफ्टर है आपकी? के संजीता चानू। के संजीता चानू को 2018 के लिए प्रतिष्ठित अर्जुन पुरस्कार प्रदान किया जाएगा। उसके बाद जो आपकी दूसरी स्टेटमेंट है वो है 21 जून 2020 को मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की का विषय, जो थीम थी उसकी, वो था आपके स्वास्थ्य के लिए योग, घर पर योग। यानी कि आपकी जो थीम थी आपकी जो 21 जून दो हज़ार 2020 को आपका योगा डे सेलिब्रेट किया गया था, yoga for health and yoga at home. Second बिल्कुल आपका सही है। तो ये जो इसका आंसर हो जाता है फिफ्टी सेवन क्वेश्चन का, वो हमारे पास हो जाता है ए।
ओनली वन, केवल एक ही गलत है, सेकंड हमारे पास सही है। फ्रेंड्स फिफ्टी एट्थ क्वेश्चन की हम तरफ चलते हैं। यहाँ देखिए फिफ्टी एट, ये अब यहाँ गड़बड़ थोड़ी सी आप इसमें आ रही है, बट आप क्वेश्चंस देखते जाइए और आंसर्स देखते जाइए, आप नंबरिंग से टेंशन ना लीजिए। Which IIT has been ranked first in Atal Innovation Institutions ranking 2020? कि अटल नव नवाचार अटल नवाचार संस्थानों की रैंकिंग 2020 में किस आईआईटी को पहला स्थान प्राप्त हुआ है फ्रेंड्स? इसका आंसर है आपका आईआईटी मद्रास। कौन सा? आईआईटी मद्रास। आईआईटी बॉम्बे इसमें दूसरे स्थान पे है, आईआईटी दिल्ली का तीसरा है, IISc Indian Institute of Science जो बेंगलुरु का है उसका चौथा स्थान है, पांचवा स्थान इसका आईआईटी खड़गपुर को है फ्रेंड्स। फिर देखिए फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन है यहाँ पे हमारा। यहाँ हम देखते हैं कि हाल ही में इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट डेवलपमेंट द्वारा जारी की गई विश्व प्रतिस्पर्धी सूचकांक में भारत ने तैंतालीसवां स्थान हासिल किया गया है, किया है। इस सूचकांक में प्रथम स्थान कौन से देश का है फ्रेंड्स? इसका आंसर है आपका सिंगापुर। कौन सा ये World Competitiveness Index recently released by Institute of Management Development, इसमें कौन सी कंट्री की आपका फर्स्ट रैंक है इस इंडेक्स में? वो है आपका सिंगापुर। दूसरा इसमें रैंक है आपकी डेनमार्क की, तीसरी स्विट्जरलैंड की, चौथी आपकी नीदरलैंड्स की है। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी की तरफ चलते हैं कि पहला रेशम जो प्रशिक्षण व उत्पादन केंद्र किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? In which of the state will the first ranking first silk training and production centre कहां पे एस्टेब्लिश किया जाएगा पहला? इसका आंसर है फ्रेंड्स अरुणाचल प्रदेश। कौन सा है ऐसा स्टेट आपका? यह है आपका अरुणाचल प्रदेश। और फ्रेंड्स इसमें एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देता हूं मैं आपको, जो आपका खादी और ग्राम उद्योग आयोग है, जिसको हम Khadi and village industries commission बोलते हैं, ये आपके अरुणाचल प्रदेश के एक आपका जो आदिवासी गांव है जिसको हम चुल्लू कहते हैं, क्या कहते हैं? चुल्लू, वहां पे आपका silk training cum production centre खोला जाएगा। रेशम प्रशिक्षण व सह उत्पादन केंद्र यहाँ पे खोलेंगे और ये राज्य का पहला रेशम प्रशिक्षण सह उत्पादन केंद्र होगा। सिक्सटी फर्स्ट फ्रेंड्स आपका क्वेश्चन है, ये आपका कहता है फसाई यानी कि खाद्य सुरक्षा सूचकांक ये आपका निकालता है, 2019-20 का निकाला है, उनमें से आपको संबंधित सही कथन चुनने हैं। पहला, इस सूचकांक में गुजरात, तमिलनाडु और महाराष्ट्र ने रैंकिंग में शीर्ष स्थान हासिल किया है। छोटे राज्यों में गोवा ने प्रथम स्थान हासिल किया है। केंद्र शासित प्रदेशों में चंडीगढ़, दिल्ली और अंडमान द्वीप समूह रैंकिंग में सबसे ऊपर है, यानी कि चंडीगढ़ को टॉप मिला है आपका। तो फ्रेंड्स ये तीनों की तीनों स्टेटमेंट्स आपकी बिल्कुल सही है। यहाँ आंसर हो जाएगा आपका उपर्युक्त सभी, D, all of the above. Friends recently nine kilometre long Kosi rail Mahasetu was inaugurated in Bihar. कहां पे कोसी महा, महा कोसी जो रेल महासेतु है वो आपका 9 किलोमीटर में बिहार में उद्घाटन किया गया है। यह महासेतु बिहार के किन दो जिलों को जोड़ता है? बताइए कौन से दो डिस्ट्रिक्ट्स को आपका यह महासेतु जोड़ता है? इसका आंसर है आपका निर्मली और सरायगढ़। क्या है इसका आंसर? निर्मली और सरायगढ़ को यह आपका जोड़ता है। अब हम उसके बाद according to the Mercer's 2020 cost of living survey, यानी कि मर्सर्स है एक आपके, ये आपका इन्होंने 2020 का कॉस्ट ऑफ़ लिविंग सर्वे, यानी कौन सा शहर कितना महँगा है, उसमें आपका मुंबई जो आपका आया है वो आपका मोस्ट एक्सपेंसिव सिटी आई है इंडिया की, जो दूसरे लोग मुंबई में रहने आते हैं उनके लिए। Which is the second most expensive city of India, जो दूसरी आपकी सबसे महँगी सिटी है इंडिया की, दूसरा आपका सबसे महँगा शहर है इंडिया का, वो कौन सा है फ्रेंड्स आपका? वो है आपका न्यू दिल्ली। कौन सा है? मुंबई के बाद आपका कौन सा है? न्यू दिल्ली आपका दूसरा सबसे महँगा शहर है। उसके बाद आपका चेन्नई आपका थर्ड स्थान पे, थर्ड थर्ड आपका थर्ड पोजीशन पे आता है। और जो विश्व, पूरे विश्व का सबसे जो महँगा शहर है, पूरे वर्ल्ड के सबसे महँगा शहर है, उसमें आपका नाम किसका आता है फ्रेंड्स? उसमें हांगकांग ने टॉप किया है। हांगकांग के बाद आपका अशगाबट एक शहर है आपका तुर्कमेनिस्तान का, वो आपका सेकंड नंबर पे है। एंड टोक्यो थर्ड पे है आपका ज्यूरिच, जो कि आपका आपका स्विट्जरलैंड में है, वो आपका फोर्थ स्थान पे है। और इंडिया में आपको पता ही है कि मुंबई टॉप पे, देन आपका फिर New Delhi and then Chennai, Mumbai first, New Delhi second और फिर आपका आता है चेन्नई। उसके बाद आपका 17 अगस्त 2020 को कौन सी बैंक ने लॉन्च किया हमारे पास डिजिटल अपनायन, डिजिटल अपनायन campaign to promote digital banking, digital banking को प्रमोट करने के लिए इस डिजिटल अपनाए अभियान, अपनाए डिजिटल अपनाए अभियान की शुरुआत की गई है। कौन से बैंक ने किया फ्रेंड्स? आंसर कमेंट में कीजिए। इसका आंसर चलिए मैं बताता हूं, इसका आंसर है आपका पंजाब नेशनल बैंक। कौन सी? पीएनबी। उसके बाद भारत सरकार ने महिलाओं और बच्चों के स्वास्थ्य और पोषण से संबंधित मामलों की जांच के लिए 10 सदस्यीय टास्क फोर्स का गठन किया गया है। इस टास्क फोर्स का अध्यक्ष किसे नामित किया गया है? उनका नाम है जया जेटली। क्या है उनका नाम? जया जेटली। और ये जो आपकी टास्क फोर्स है ये आपके इन्वेस्टिगेट करेगी matters related to health and nutrition of women and children. हाल ही में किस ई कॉमर्स कंपनी ने वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट योजना के लिए उत्तर प्रदेश के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया है? यानी कि मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग उत्तर प्रदेश के साथ ये किसने, कौन सी ई कॉमर्स कंपनी ने आपका साइन किया है, किसके लिए? One district one product scheme के लिए। इसका आंसर है आपका फ्रेंड्स फ्लिपकार्ट। क्या है सिक्सटी, आपका 66 जो आपका क्वेश्चन है उसका आंसर है आपका फ्लिपकार्ट। उसके बाद फ्रेंड्स हाल ही में एनर्जी एफिशिएंसी सर्विसेज लिमिटेड के द्वारा US agency for international developments के मैत्री कार्यक्रम की साझेदारी में स्वस्थ और ऊर्जा कुशल भवन पहल का आरंभ किया गया है। इसका उद्देश्य क्या है? इसका उद्देश्य, इसका आंसर है ए, लागत प्रभावी ऊर्जा को अपनाना, यानी कि adopt cost effective energy. Friends ये किसने किया है? ये healthy and energy efficient building initiative किसका है? Was recently launched by energy efficiency services limited. किसकी पार्टनरशिप में? Partnership with Maitri programme of US agencies for international development. और इसका आपका पर्पस क्या है? Adopt cost effective energy.
चलिए एक और क्वेश्चन ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं, लेकिन फिर भी देख लेते हैं। तेरह अगस्त 2020 को फॉर्ब्स की पत्रिका आई थी, उसमें सबसे अधिक कमाई करने वाले दुनिया के फिल्म अभिनेताओं की सूची में शीर्ष दस में किस भारतीय फिल्म अभिनेता को शामिल किया गया है? ये है आपके अक्षय कुमार, जिनको आपका छठा स्थान मिला है पूरे विश्व में फॉर्ब्स की सूची में। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सरकारी कर्मचारियों को वेतन संबंधी जानकारी प्रदान करने के लिए सैलरी ट्रैकर मोबाइल ऐप, जो कि मेरा वतन एडिशन वन लॉन्च किया है? कौन सा? Mera Watan mobile app edition one launch किया है। इसका आंसर है फ्रेंड्स आपका जम्मू और कश्मीर। क्या आंसर है इसका? जम्मू एंड कश्मीर। उसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में आर्थिक मामलों की मंत्री मंडलीय समिति ने पलवल से सोहना, मानेसर, खरखौंदा होते हुए सोनीपत तक हरियाणा ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर परियोजना को अपनी मंजूरी दी है। इस परियोजना की लंबाई कितनी है? ये परियोजना कितनी है, किसने इसको अप्रूव किया है? Cabinet committee on economic affairs ने। हरियाणा ऑर्बिटल रेल कॉरिडोर जो कि आपका पलवल से लेकर सोनीपत वाया सोहना, मानेसर, खरखौंदा, इसकी लेंथ क्या होगी फ्रेंड्स? इसकी लेंथ होगी आपकी 121.7 किलोमीटर, याद रखना 121.7 किलोमीटर। उसके बाद हाल ही में किस सरकार ने, किस राज्य सरकार ने स्किल कनेक्ट फोरम नामक एक नया पोर्टल लॉन्च किया है? यह पोर्टल नौकरी की तलाश करने वालों को ए, एक मंच पर नियोक्ताओं के साथ जोड़ने का प्रयास है। ऐसा कौन सा राज्य है? इसका आंसर है आपका कर्नाटक। क्या है आंसर फ्रेंड इसका आपका? कर्नाटक। ओके, हाल ही में किस प्रसिद्ध आपका जलवायु परिवर्तन कार्यकर्ता को मानवता के लिए पहला ग्लूबेरकियन पुरस्कार 2020 प्रदान किए जाने की घोषणा की गई है? इनका आंसर है ग्रेटा थनबर्ग। ये एक छोटी सी लड़की है जिन्होंने आपके मूवमेंट चलाई थी एनवायरनमेंट के लिए, और ये आपकी क्या है? स्वीडन की है ये ग्रेटा थनबर्ग। इसको कौन सा अवार्ड मिला है? Gulbenkian award for humanity 2020। Friends मैं आपको नहीं बताऊंगा, सर्च कीजिएगा ग्रेटा थनबर्ग के बारे में, आप सबको पता होना चाहिए। छोटी सी बहुत ही 12-13 साल की लड़की है, इन्होंने एक मूवमेंट चलाया है और इनको देख के बहुत सारे बच्चे वहां पे आ, आ रहे थे। ठीक है फ्रेंड्स, एनवायरनमेंट के लिए इन्होंने मूवमेंट चलाया, नेट पे सर्च करिए। उसके बाद हाल ही में कॉमनवेल्थ लेखकों ने अपनी कहानी the great Indian tea and the great कौन सी है ये friends? The great Indian tea and snacks के लिए कॉमनवेल्थ शॉर्ट स्टोरी प्राइज के 2020 के विजेता के रूप में किसकी घोषणा की है? इसका इनका नाम है कृतिका पांडे। क्या नाम है इनका? कृतिका पांडे। उसके बाद चलते हैं, ये 5 अगस्त 2020 को की गई घोषणा के अनुसार किस राज्य में भारत का पहला हिम तेंदुआ संरक्षण केंद्र बनेगा? यानी कि स्नो लियोपार्ड कंजर्वेशन सेंटर बनेगा आपका फ्रेंड्स। क्या बनेगा? स्नो लियोपार्ड कंजर्वेशन सेंटर। और फ्रेंड्स इसका आंसर है आपका बी। कौन से बनेगा ये आपका? ये आपका बनेगा बी में। इसका आंसर है आपका उत्तराखंड। इसका आपका आंसर हो जाएगा क्या? उत्तराखंड। क्या उत्तराखंड कहां पे? उत्तरकाशी में।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये वाला जो क्वेश्चन है हमारे पास, यहाँ पे 10 जुलाई 2020 को नरेंद्र मोदी ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कहाँ पर एशिया के सबसे बड़े और देखिए ध्यान रखिएगा, एशिया के सबसे बड़ा और ऊर्जा संयंत्र का उद्घाटन किया है। फ्रेंड्स, इसका जो आंसर है वो है आपका रीवा मध्य प्रदेश। कहां पे? रेवा मध्य प्रदेश। नरेंद्र मोदी ने इनाग्रेट किया एशिया का लार्जेस्ट सोलर पावर प्लांट। क्या largest solar power plant through video conferencing को 10 जुलाई 2022, तो रेवा मध्य प्रदेश। उसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम, जो हमारे पास मोबाइल एप्लीकेशन IARD का पूरा नाम एकीकृत सड़क दुर्घटना डाटाबेस परियोजना है। इसका मुख्य उद्देश्य क्या है फ्रेंड्स? इसका मुख्य उद्देश्य है कि सड़क सुरक्षा को बढ़ावा देना, प्रमोटिंग रोड सेफ्टी। इसका प्रोजेक्ट जो IRAD है हमारे पास, इंटीग्रेटेड रोड एक्सीडेंट डाटाबेस, उसका जो आपका मेन पर्पस है वो प्रमोटिंग रोड सेफ्टी है। ओके, हाल ही में कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने हथकरघा बुनकरों को, हाथ के जो बुनकर होते हैं ना, उनके लिए बुनकर सम्मान योजना स्टार्ट की है। इस योजना के तहत हाथ कर जो हाथ वाले बुनकर होते हैं उनको कितने रुपए दिए जाएंगे, वित्त, कितने की वित्तीय सहायता दी जाएगी उनको? दो हजार रुपए की वित्तीय सहायता दी जाएगी। याद रखना फ्रेंड्स, इनको हम हैंडलूम वीवर्स बोलते हैं इंग्लिश में। उनको दो हजार रुपए का फाइनेंशियल असिस्टेंट दिया जाएगा वीवर सम्मान योजना के तहत। उसके बाद हाल ही में किस राज्य में दूध और डेयरी उत्पादों की शुद्धता सुनिश्चित करने के लिए 8 जुलाई 2020 से 14 जुलाई 2020 तक सप्ताह भर चलने वाला अभियान प्योर फॉर श्योर, कौन सा प्योर फॉर श्योर का शुभारंभ किया गया है? इसका आंसर है फ्रेंड्स आपका राजस्थान। क्या है इसका आंसर? राजस्थान। चलिए फ्रेंड्स सेवन, अब ये क्वेश्चन पे चलते हैं हम ये वाले। यहाँ देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन कौन सा कथन सही नहीं है। आईआईटी दिल्ली के इमेजिनरी जो लैब द्वारा एक अभ्यासी कक्षा सहायता मोबाइल मास्टर जी, क्या नाम है इस ऐप का? वर्चुअल क्लासरूम सपोर्ट। इस ऐप का क्या नाम है? मोबाइल मास्टर जी। ये किसने डेवलप किया? By imaginary lab of IIT Delhi. Friends ये वाला हमारा फर्स्ट वाला गलत हो जाए क्योंकि इसको आईआईटी दिल्ली ने डेवलप नहीं किया गया, इसको डेवलप किया है आईआईटी कानपुर ने। जो फर्स्ट वाला हमारा स्टेटमेंट है वो गलत हो गया। और इसमें से कौन सा पूछा है, कौन सा हमारा गलत है, विच इज नॉट करेक्ट. तो फर्स्ट वाला हमारा गलत है। सेकंड वाला देखते हैं, फ्रेया ठकराल एक तेरह year old student of British school New Delhi के आपका received the 2020 Diana award for her recycling app. बिल्कुल सही है फ्रेंड, जो सेकंड आपका स्टेटमेंट है ये फ्रेया ठकराल ने ही जीता है, ये बिल्कुल आपका सही है। तो इसका जो आंसर है हमारे पास ए हो जाता है, क्या? केवल एक, यानी कि ओनली वन आंसर हो जाता है हमारे पास। जो फर्स्ट वाली स्टेटमेंट थी वो आपकी रॉन्ग थी, सेकंड वाली स्टेटमेंट आपकी बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। ओके, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्वेश्चन देख लेते हैं कि which of the country has tied up with AIIMS Delhi for its artificial intelligence based technologies and high end services. इसका आंसर है फ्रेंड्स इजराइल कि आ, आप किसी देश ने अपनी कृत्रिम बुद्धिमत्ता, जिसको हम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बोलते हैं, आधारित तकनीकों और हाई एंड उपकरणों को एम्स दिल्ली के साथ साथ एम्स दिल्ली के साथ समझौता किया है, वो है आपका इजराइल। ओके, उसके बाद हम चले देखते हैं आपका नीला जो सत्या सत्य नारायणन है, किस राज्य की पहली महिला राज्य निर्वाचन आयुक्त, यानी कि इनको बोलते हैं स्टेट इलेक्शन कमिश्नर, थी जिनका 16 जुलाई 2020 को कोविड 19 के कारण निधन हो गया। अब जो इसका आंसर है फ्रेंड्स वो है हमारे पास महाराष्ट्र की थी वो कौन? नीला सत्यनारायणन, वो महाराष्ट्र की पहली आपकी स्टेट इलेक्शन कमिश्नर थी। अच्छा चलिए देखिए अभी अभी कौन कौन सा, कौन आपका अपॉइंट हुए fourteen comptroller and auditor general of the country. यहाँ देखिए चौदहवें नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक जिनको हम कैग बोलते हैं, वो आपके कौन से अपॉइंट किए गए हैं? इसको बोलते हैं गिरीश चंद्रा मुर्मू। क्या है गिरीश चंद्रा मुर्मू? हाल ही में कुरमा ऐप, देखिए फ्रेंड्स जो उड़ीसा है ना, उड़ीसा कुरमा जो आपका है कछुए को, यानी कि जो आपका टॉर्टोइज होता है वहां उसको कछुए को कुरमा कहा जाता है। किस पशु प्रजाति कॉट्रैक को, किस पशु प्रजाति को ट्रैक करने और रिपोर्ट करने के लिए तैयार किया गया है? फ्रेंड्स ये मैंने बताया ना कुरमा ऐप आपके कछुआ के लिए कहा जाता है, टॉर्टाइज के लिए कही जाती है। तो आंसर क्या होगा इसका? टॉर्टाइज करेक्ट आंसर होगा। अब यहाँ देखिए हाल ही में टाइफून हैशेन ये कहाँ पे आया है? ये आपके एक तरह का साइक्लोन और ये कहाँ आया है? ये आपका सही आंसर है जापान। कहाँ पे आया है? जापान में आया है। हाल ही में असम में जो बाढ़ आई है फ्रेंड्स, उसके कारण असम के किस राष्ट्रीय उद्यान के 108 जानवरों की मौत हो गई है? ये देखिए आपका काजीरंगा नेशनल पार्क फेमस है आपका, ध्यान रखिएगा। क्या है इसका आंसर? Kaziranga national park. चलिए फ्रेंड्स एक और क्वेश्चन है फिर आपके लिए। यहाँ देखिए हाल ही में कहां पर रेडियो नेटवर्क पर आधारित संपूर्ण दूरसंचार कनेक्टिविटी भारत एयर फाइबर, याद रखना भारत एयर फाइबर का उद्घाटन किया गया है। इसका आंसर है आपका अकोला महाराष्ट्र। कहां पे है ये? अकोला महाराष्ट्र। फ्रेंड चलिए फिर एक और आप क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे देखते हैं हम कि कौन सी जो आपकी स्टेटमेंट्स है वो आपकी सही है, करेक्ट स्टेटमेंट चुनिए। जो कॉन्फ्रेंस थी आपकी इंडियाज आइडिया समिट, ठीक है, इंडियाज आइडिया समिट 2020, ये यहाँ कहा गया है फर्स्ट में कि होस्ट की थी आपका यूएस इंडिया बिजनेस काउंसिल ने। समिट को एड्रेस किया था हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने, भाषण दिया था वहां। मेन थीम थी जो इस कॉन्फ्रेंस की वो था आपका बिल्डिंग अ बेटर फ्यूचर। क्या थी इसकी? आपका बेहतर भविष्य का निर्माण। तो इस ये जो आपका India idea India idea summit है, यहाँ पे आपके तीनों की तीनों स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑल ऑफ द अबव. उसके बाद हम 88th अगर क्वेश्चन पे आपका चलते हैं तो on 12th August 2020 which state government has launched Mukhyamantri Kisan Sahay Yojana. ये मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना उन्होंने to provide crop insurance facility to all farmers of the state. 12 अगस्त 2020 को किस राज्य सरकार ने प्रदेश के सभी किसानों को फसल बीमा सुविधा की बीमा की सुविधा उपलब्ध कराने हेतु मुख्यमंत्री किसान सहाय योजना की शुरुआत की है? इसका आंसर है आपका गुजरात। क्या है फ्रेंड्स इसका answer is third and it's Gujarat. चलिए चलते हैं आपके नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये आपका है वैश्विक विनिर्माण। क्या है फ्रेंड्स ये आपका वैश्विक विनिर्माण जोखिम सूचकांक 2020 के संबंध में यहां पे आपको करेक्ट सही कथन चुनना है। इस सूचकांक को जुलाई 2020 में अमेरिकी संपत्ति कॉन्स्टले consultant Cushman and Wakefield द्वारा जारी किया गया है। बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। इस सूचकांक में भारत को तीसरा स्थान प्राप्त हुआ है, यह भी बिल्कुल सही है। चीन को प्रथम और अमेरिका को दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स थर्ड वाला जो यहाँ पे आपका ऑप्शन है ये आपका गलत है, क्योंकि अमेरिका को फर्स्ट आपका यहाँ पे रैंक मिली है, फर्स्ट पहला स्थान मिला है अमेरिका को और चीन को दूसरा स्थान मिला है। तो इसमें जो आंसर होगा आपका सी, फर्स्ट एंड सेकंड होगा। और इंडिया को कौन सा स्थान मिला है याद रखना, India has been rank third, India को तीसरा स्थान मिला है इसमें। किसमें? ग्लोबल मैन्युफैक्चरिंग रिस्क इंडेक्स 2020 में। और ये कौन रिलीज करता है इसको? American property consultant Cushman and Wakefield इसको रिलीज करते हैं। चलिए फ्रेंड्स अब नेक्स्ट नाइनटीथ क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम कि हाल ही में फाइबर स्टार गांव, फाइव स्टार गांव योजना, इसको हम बोलते हैं फाइव स्टार विलेज स्कीम, ये लॉन्च की गई है आपकी कहां पे? महाराष्ट्र में, प्रारंभिक रूप पे, यानी कि ये आपकी इनिशियल बेसिस पे स्टार्ट की गई है। आपकी ये योजना किस विभाग द्वारा स्टार्ट की गई है कि by which department this scheme was started? इसका आंसर है आपका डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट, यानी कि पोस्टल डिपार्टमेंट, डाक विभाग के द्वारा ये आपकी स्टार्ट की गई है। और ये इंश्योर करना है, सुनिश्चित करने के लिए कि जो हमारे फाइव स्टार गांवों के नाम से एक परियोजना स्टार्ट की है। क्या सुनिश्चित करने के लिए? जो डाक विभाग है हमारे पास, वहां वो ग्रामीण क्षेत्रों में जो प्रमुख डाक योजनाएं होंगी उनका ये पूरा कवरेज, उनको पूरा कवर करना चाहिए फ्रेंड्स। इनको universal coverage of major postal schemes in rural areas of the country, ये एम है इस स्कीम का। चलिए नाइन्टी फर्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं हम कि recently the Turkish Supreme Court has decided to change the famous Hagia Sophia museum located in Istanbul. ठीक है, तो ये किससे, ये मतलब जो फेमस हेगिया सोफिया म्यूजियम है आपका जो इस्तानबुल में लोकेटेड है, उसको किसमें चेंज कर रहे हैं ये आपका? उसको ये आपका मस्जिद में चेंज कर रहे हैं फ्रेंड्स, मॉस्क में चेंज कर रहे हैं। किसको? मॉस्क में चेंज कर रहे हैं, मस्जिद में। हाल ही में one nation one ration card योजना के तहत जम्मू कश्मीर, मणिपुर, नागालैंड और उत्तराखंड को शामिल किए जाने के बाद राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या अब कितनी हो गई है फ्रेंड्स? इसका आंसर हो जाएगा अब 24 हो गई है। फिर है आपका नाइन्टी थर्ड क्वेश्चन, अप्रैल 2020 में विश्व बैंक के अनुसार कोविड 19 महामारी से प्रभावित भारत की जीडीपी वित्त वर्ष यानी कि फाइनेंशियल ईयर 2020-2021 में कितने प्रतिशत रहने का अनुमान है? ये इसका आंसर है डेढ़ से आपका 2.8 परसेंट, डेढ़ से 2.8 परसेंट इसका जीडीपी का हमारे पास रहने का अनुमान है। According to the World Bank in April 2020, India's GDP affected by COVID-19 epidemic is estimated to be what percent in financial year 2021? तो उस क्या परसेंट होगा? 1.5 परसेंट टू 2.8 परसेंट। चलिए 94 क्वेश्चन की तरफ चलते हैं कि इनमें से कौन सा कथन आपका सही है, कौन सी स्टेटमेंट आपकी करेक्ट है। जो टाइटल स्पॉन्सर है आपके आईपीएल 2020 के वो कौन है? ड्रीम 11 है। ठीक है, पहला स्टेटमेंट ये है। दूसरा स्टेटमेंट है आईटी कंपनी गूगल ने भारत में रोजगार आवेदन हेतु कोरमा जॉब एप्स यानी कि कोरमा जॉब्स ऐप लॉन्च किया है फ्रेंड्स। तो ये भी सही है बिल्कुल। और आईपीएल 2020 का जो टाइटल स्पॉन्सर है वो आपके हमारे कौन है? ड्रीम इलेवन है। दूसरा जो कोरमा जॉब्स लॉन्च किया है वो आपका कंपनी गूगल ने लॉन्च किया है। किस लिए? ताकि एम्प्लॉयमेंट एप्लीकेशंस आ सके। एक ऐप है आपकी for employment applications in India. तीसरे जो आपकी स्टेटमेंट है, विश्व स्नूकर चैंपियनशिप 2020 का खिताब इंग्लैंड की रानी ओसुलिवान ने जीता है। बिल्कुल सही है फ्रेंड्स, वर्ल्ड जो स्नूकर चैंपियनशिप हुई है वहां पे रोनी आपका ओस्लू ओसलीवान ऑफ इंग्लैंड, ये किसके हैं? ये कहाँ के? इंग्लैंड के हैं, उन्होंने जीता है। तो इसका आंसर हो जाएगा उपयुक्त सभी, यानी कि ऑल ऑफ द अबव. उसके बाद फ्रेंड्स फिर नाइन्टी फिफ्थ आपका क्वेश्चन आता है कि 27 अगस्त 2020 को केंद्र सरकार ने जीएसटी में बड़ी राहत देते हुए कितने लाख रुपए सालाना तक के टर्नओवर वाले कारोबारियों को इसके दायरे से बाहर रखने का फैसला किया है। इसका आंसर है फ्रेंड, जिनके 40 लाख से ऊपर आपके जो कारोबारी होंगे उनको जीएसटी के दायरे से बाहर रखने का फैसला किया है। और ये सब आपका कोविड नाइनटीन की वजह से हो रहा है। नाइन्टी सिक्स क्वेश्चन देखिए, इनमें से कौन कौन सा कथन आपका सही लगता है। अगस्त 2020 में मिलिट्री एंड टेक्निकल फोरम में भारतीय पवेलियन का उद्घाटन रूस में किया गया। बिल्कुल फ्रेंड्स, फर्स्ट स्टेटमेंट जो है आपकी वो बिल्कुल आपका जो इंडियन पवेलियन था इनॉग्रेट किया गया कहां पे? Military and technical forum in August 2020, कहां पे? रशिया में उसका उद्घाटन किया गया। बिल्कुल सही है। अगस्त 2020 में WHO declare the continent of Africa to be polio free, ये भी आपका बिल्कुल सही है। इनमें से कोई भी स्टेटमेंट गलत नहीं है। 2020 में WHO ने अफ्रीका महाद्वीप को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया है। इसका आंसर हो जाएगा आपका डी कि नन ऑफ द अबव, दोनों की दोनों स्टेटमेंट्स आपकी सही हैं। चलिए फ्रेंड्स नाइन्टी सेवंथ क्वेश्चन देखते हैं एक बार कि according to the World Economic Forum की जो रिपोर्ट आई थी 2019 में, जो रिलीज की गई थी आपकी Canadian think tank Fraser Institute ने, उसमें टॉप कंट्री कौन है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फ्रीडम रिपोर्ट 2019 में टॉप कंट्री कौन सी है? इसका आंसर होगा आपका हांगकांग। और इसी में आपकी जो विश्व आर्थिक स्वतंत्रता रिपोर्ट है 2019 की, उसके अनुसार शीर्ष देश आपका हांगकांग है। और जो इंडिया की रैंकिंग, जो भारत की रैंकिंग है वो है सेवेंटी नाइन्थ, यानी कि उनासीवीं रैंकिंग इंडिया की है इस रिपोर्ट में। उसके बाद फ्रेंड्स फिर नाइन्टी एथ क्वेश्चन पे हम चलते हैं कि इनमें से कौन सी स्टेटमेंट्स आपकी करेक्ट है, कौन से जो आपके कथन है ये आपके सही हैं। अगस्त 2020 में समुद्री खाद्य उत्पादों की गुणवत्ता की जांच करने के लिए पोरबंदर गुजरात में एक प्रयोगशाला शुरू की गई। बिल्कुल सही है फ्रेंड्स, ये चेक करने के लिए जो क्वालिटी होती है सी फूड प्रोडक्ट्स की, उनकी क्वालिटी चेक करने के लिए पोरबंदर गुजरात में यहाँ पे एक लैब स्टार्ट की गई। अगस्त 2020 में आरबीआई ने चेक से होने वाली धोखाधड़ी रोकने के लिए पॉजिटिव पे की शुरुआत की गई। ठीक है, चेक फ्रॉड रोकने के लिए पॉजिटिव पे उन्होंने बिल्कुल स्टार्ट किया, बिल्कुल सही है। जुलाई 2020 में उत्तराखंड सरकार ने वेस्ट टू एनर्जी नाम से एक पहल शुरू की गई। वेस्ट टू एनर्जी, यानी कि उन्होंने क्या लॉन्च किया, एक इनिशिएटिव, वेस्ट टू एनर्जी एक इनिशिएटिव लॉन्च किया। बिल्कुल चार, तीनों की तीनों सही हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा D, all of the above are correct. चलिए अब हम चलते हैं नाइनटी नाइन्थ क्वेश्चन की तरफ। 99 जो क्वेश्चन है इसमें भी पूछा गया कौन सी स्टेटमेंट्स आपकी सही है फ्रेंड्स।
तो पहली स्टेटमेंट देखिए, जुलाई 2020 में जो आरबीआई के हमारे पास गवर्नर थे सी रंगाराजन रिसीव्ड, यानी कि ये पहले गवर्नर थे, अभी नहीं ये फॉर्मर गवर्नर, पूर्व गवर्नर जिनको बोला जाता है, उनको कौन सा आपका अवार्ड मिला? पीसी महालनोबिस अवार्ड मिला। बिल्कुल सही है फ्रेंड्स। एचडीएफसी बैंक ने लॉन्च किया क्या? ई किसान धन ऐप फॉर फार्मर्स, ये भी बिल्कुल सही है आपका। तो इसके आंसर क्या हो जाएगा? C both one and two. उसके बाद आपका लास्ट क्वेश्चन इस टेस्ट का है फ्रेंड्स। मैं आपको बताना चाहूंगा कि सारे के सारे क्वेश्चंस जो आपके इस टेस्ट के हैं बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आपका भी यूपीपीसीएस का एग्जाम आ रहा है उसके लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है current affairs, और जो बाकी आपके एग्जाम्स आ रहे हैं उनके लिए भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जो अभी एग्जाम्स हुए आरओ वगैरह के, वहां से भी यहाँ पे क्वेश्चन उठा के डाले हैं फ्रेंड्स। चलिए लास्ट क्वेश्चन है ये, और मैं तो आपको यही कहूंगा कि ये आप क्वेश्चंस हमारे साथ साथ करिए, कमेंट में हमें बताइए कि आप कमेंट करके हमें बताइए कि आप हंड्रेड में से कितने क्वेश्चंस आप बिल्कुल ठीक कर पा रहे हैं। आप अपनी सेल्फ असेसमेंट कीजिए और जो आपसे नहीं हो पा रहा है वो मैं आपको बता रहा हूं, उनके आंसर्स आप नोट कर लीजिए या फिर पढ़ लीजिए, एक बार वीडियोस देख लीजिए। ये आपको बहुत ही ज़्यादा फायदे करने वाले हैं यूपी पीसीएस में फ्रेंड्स, और भी जो सारे आपके एग्जाम्स होंगे वहां भी आपको बहुत ज़्यादा फायदा मिलेगा इन क्वेश्चन से। और चलिए लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, जो आपका जुलाई 2020 में which state government has launch the Naveen Rozgar Chhatri Yojana for all round development of the schedule caste. देखिए इसकी नवीन रोजगार छतरी योजना जो आ, स्टार्ट की गई है, ये कौन सी आपकी राज्य सरकार ने अनुसूचित जातियों के आ, सर्वा सर्वांगीण विकास के लिए इन्होंने शुरुआत की है इसकी। और इसका आंसर है फ्रेंड्स आपका उत्तर प्रदेश। याद रखिएगा उत्तर प्रदेश का current affairs है तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है यूपीपीसीएस के लिए। इसका आंसर क्या होगा आपका? उत्तर प्रदेश। फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा आपका टेस्ट सिक्स खत्म होता है। इसके बाद मिलेंगे हम आपको नेक्स्ट लेक्चर में, जो जहां हम नया टेस्ट आपके लिए लेके आएंगे। तब तक पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। और आपको हमारी ये वीडियोस कैसी लग रही है कमेंट में बताइए हमें। और मिलते हैं फ्रेंड्स फिर आपको नेक्स्ट टेस्ट के साथ। चलिए तब तक के लिए tata bye bye, take care, पढ़ते रहिए।